हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को 14 जनवरी 2021 के Current Affairs पढ़ने हैं। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारत सरकार ने हाल ही में निम्नलिखित में से किसे Covid-19 वैक्सीन की 11 मिलियन खुराक का आदेश दिया है? तो हाल ही में भारत सरकार ने Covid-19 वैक्सीन की 11 मिलियन खुराक का आदेश कोविशील्ड को दिया है। कोविशील्ड वैक्सीन की पहली खेप सोमवार को सीरम इंस्टीट्यूट से रवाना हो गई है। कुल एक करोड़ ग्यारह लाख डोज का ऑर्डर भारत सरकार की तरफ से पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को दिया गया था। 16 जनवरी से देश में टीकाकरण अभियान शुरू हो रहा है और इस अभियान के तहत पहले चरण में 3 करोड़ लोगों को वैक्सीन की खुराक दी जाएगी। वैक्सीन को 3 डिग्री के तापमान में रखकर 8 उड़ानों के जरिए कुल 13 स्थानों पर भेजा गया है। इन 13 स्थानों में लखनऊ, चंडीगढ़, पटना, शिलोंग, दिल्ली, अहमदाबाद, चेन्नई, कोलकाता, बेंगलुरु, करनाल, हैदराबाद, विजयवाड़ा तथा गुवाहाटी शामिल है। जीपीएस से लैस कुल 300 ट्रकों के माध्यम से छोटी-छोटी जगहों पर इस वैक्सीन को पहुंचाया जाएगा। कोविशील्ड वैक्सीन में प्रत्येक टीके की लागत 210 रुपये आई हुई है। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन Covid-19 वैक्सीन प्रशासन के लिए 10 सदस्यीय अधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में आर एस शर्मा को Covid-19 वैक्सीन प्रशासन के लिए 10 सदस्यीय अधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। R S Sharma telecom regulatory authority of India यानी ट्राई के पूर्व अध्यक्ष हैं। आर एस शर्मा के अलावा इस समिति में स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय तथा भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के कुछ और अधिकारी शामिल होंगे। कोरोना वैक्सीन के लिए राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह का गठन अगस्त 2020 में किया गया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, द्विवार्षिक समुद्री सुरक्षा तटीय रक्षा अभ्यास का नाम बताएं जिसका दूसरा संस्करण 12 जनवरी को शुरू हुआ है। तो हाल ही में 12 और 13 जनवरी को भारत का सबसे बड़ा समुद्री तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल किया गया।
यह अभ्यास जनवरी 2019 में पहली बार किया गया था। यह दूसरा अभ्यास है। इसके तहत कुल 7,516 किलोमीटर तटीय क्षेत्र सहित विशेष आर्थिक जोन पर भी अभ्यास किया जा रहा है। यह भारत का सबसे बड़ा तटीय अभ्यास है जो कि तेरह तटीय राज्यों सहित भारत के यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित राज्यों में भी आयोजित किया जाता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत का रैंक क्या है? तो हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत को पचासीवा स्थान मिला हुआ है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स IATA यानी अंतर्राष्ट्रीय परिवहन संघ द्वारा जारी किया जाता है, जिसे इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के नाम से जाना जाता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार कौन सा देश वर्ष 2021 के लिए दुनिया में सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट होने की सूची में सबसे ऊपर है? तो हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी हुआ, जिसमें सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट जापान के पासपोर्ट को माना गया है और उसे पहला स्थान दिया गया है। पहले स्थान पर जापान, दूसरे स्थान पर सिंगापुर तथा तीसरे स्थान पर संयुक्त रूप से जर्मनी और दक्षिण कोरिया को रखा गया है। भारत को इस इंडेक्स में पचासीवां स्थान मिला है। जापान पहले स्थान पर है और उसका वीजा एक सौ इक्यानवे देशों में फ्री एक्सेस के लिए माना जाता है। भारत का वीजा केवल अट्ठानवे देशों में, सॉरी, अट्ठावन देशों में फ्री एक्सेस के लिए जाना जाता है। भारत के साथ तजाकिस्तान को भी पचासीवें स्थान पर रखा गया है। हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में कुल 110 देशों को शामिल किया गया था। जापान लगातार तीन साल से इस इंडेक्स में पहले स्थान पर रह रहा है। अमेरिका को इस इंडेक्स में सातवां स्थान मिला हुआ है। हेनली पासपोर्ट इंडेक्स अंतर्राष्ट्रीय परिवहन संघ यानी IATA international air transport association द्वारा जारी किया जाता है, जिसका मुख्यालय कनाडा के मॉन्ट्रियल में स्थित है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की स्थापना 19 अप्रैल 1945 को हुई थी। वर्तमान में विलियम एम वॉल्स IATA के अध्यक्ष हैं।
चलिए देखते हैं हमारा आज का छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय युवा दिवस मनाए जाने की शुरुआत वर्ष 1985 से हुई थी। वर्ष 2021 में राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम है युवा उत्साह नए भारत का। चलिए देखते हैं हमारा आज का सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, पद्मश्री अवार्ड तुरलापती कुटुंबा राव का हाल ही में निधन हो गया है, वह एक कौन थे? तो हाल ही में पत्रकार तुरलापती कुटुंबों का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया है। तुरलापती कुटुंबा आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री के पहले सचिव बने थे। उन्हें दस हजार से अधिक सार्वजनिक बैठकों का विश्व रिकॉर्ड बनाने का दर्जा मिला हुआ है। उन्हें चलता फिरता इंसाइक्लोपीडिया माना जाता था। वर्ष 2002 में भारत सरकार ने तुरलापती कुटुंबा राव को पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, उस प्रसिद्ध लेखक का नाम बताइए जो भारत को अमेरिकियों के पास ले गया था, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो हाल ही में लेखक वेद मेहता का निधन हो गया है। वे भारतीय अमेरिकी उपन्यासकार माने जाते हैं। छियासी वर्ष की आयु में 9 जनवरी 2021 को उनका निधन हो गया है। उन्हें दृष्टिहीनता से ग्रसित होने के बावजूद भी एक महान उपन्यासकार माना जाता है। वर्ष 1934 में जन्मे वेद मेहता मेनिनजाइटिस बीमारी की वजह से अपनी दृष्टि खो चुके थे, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने कुल 24 किताबों के लेखन का कार्य किया है। वे 33 साल से अमेरिका की मशहूर पत्रिका न्यू यॉर्कर से जुड़े हुए थे। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल किसकी जयंती पर मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष स्वामी विवेकानंद की जयंती पर 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय युवा दिवस मनाए जाने की शुरुआत वर्ष 1985 से हुई थी। वर्ष 2021 में राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम है युवा उत्साह नए भारत का। बात की जाए स्वामी विवेकानंद की, तो स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी अठारह को हुआ था। इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था। इन्होंने शिकागो में आयोजित सर्वधर्म सम्मेलन में भारत के सनातन धर्म की तरफ से प्रतिनिधित्व किया था। इन्होंने अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस की याद में रामकृष्ण मिशन की स्थापना भी की थी।
चलिए देखते हैं हमारा आज का अंतिम प्रश्न। अंतिम प्रश्न है, म्यूचुअल फंड को निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा विनियमित किया जाता है? तो म्यूचुअल फंड को विनियमित करने का काम सेबी यानी security and exchange board of India के द्वारा किया जाता है। सेबी की स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई थी। वर्तमान में अजय त्यागी सेबी के अध्यक्ष हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे। 14 जनवरी 2021 का क्वेश्चन ऑफ द डे है, जापान की मुद्रा क्या है? टोमन, एन, रियाल या फिर दिरहम। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है, पत्रकार तुरलापती कुटुंबा राव को किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं।